कि नमस्कार दोस्तों ओसीन नेटवर्क में आपका स्वागत सवाल पूछा जा रहा है अब कि क्या ये लोग दिल्ली तक पहुच पाएंगे ये सवाल क्यों पूछा जा रहा है अभी तक तो ये दावा किया जा रहा था कि हम 13 फरवरी को दिल्ली पहुच जाएंगे और वहां पर जो है दिल्ली को घेर करके प्रदर्शन शुरू कर देंगे आज तो 14 फरवरी हो गई है यानि करीब 20 घंटे बाद भी अगर ये लोग दिल्ली नहीं पहुच पाए हैं और ये सवाल पूछा जाने लगा है मीडिया के द्वारा कि क्या ये दिल्ली तक पहुच जाएंगे तो इसका जवाब मैं ही देदेशा हूं सरकार को देने की जरूरत भी नहीं है और सरकार ने जो कुछ किया है पिछले 24 घंटे में नहीं पिछले करीब करीब एक सब्ताहा में जो तैयारी की है उसके दम पर मैं ये कह सकता हूं उसको देख करके मैं ये कह सकता हूं कि ये दिल्ली नहीं पहुच सकते हैं इस बार ये दिल्ली नहीं पहुँच सकते और ट्रेक्टर्स के साथ तो बिलकुल भी नहीं पहुँच सकते और अगर ये दिल्ली पहुँचते भी हैं ट्रेंस के जरिये बसों के जरिये कार बाइक के जरिये दूसरे रास्तों से अगर पहुँचते भी हैं तो जहां ये इस बार फिर से अंसूबे के साथ आये थे वहां पहुंचने से पहले ही इनको धर लिया जाएगा इनको गरपतार कर लिया जाएगा और जो टैंप्रेरी जेंट बनाई गई है गई दिलिक में और दिल्ली के बाहर वहां इनको जो प्रिटेंशन सेंटर हैं वहां इनको आराम करने के लिए भेज दिया जाएगा आत्म मंँठन करने के लिए भेज दिया जाएगा सवाल यह है अभाते हैं मूल बिंदू पर गेम प्लेन क्या था और गेम प्लेन किसका था कौन-कौन थे इस फूरे गेम प्लेन के पीछे क्योंकि जब ये पिछली बार आये थे और तेरे महिन्यता कि इन्होंने दिल्ली की नाक में दम करके रखा हुआ था और जो दिल्ली का मेडिया है उसके भी अती उत्साही रिपोर्टर से लेकर के और एडिटर तक सब इनका महिमागान करने में लगे हुए थे और उस तेरे महिने के आंदोलन के पीछे भी उस पूरे खेल के पीछे भी कौन-कौन सी ताक्ते थी इसका खुलासा समय के साथ साथ होता चला गया था इस बार भी इस पूरे गेम प्लेन के पीछे विदेशों में बैठी हुई वो ताक्ते भी हैं जो खालिस्तान का खुआब पता नहीं कब से देख रही है देश के भीतर बैठे हुए लोग भी है पॉलिटिकल पारिटियों के नेता भी है जिन्होंने जो टाइमिंग चुनी है इस बार की लोग सबा चुनाओं से ठीक तेड़ महिना पहले एक महिना पहले ये भी इस शडियंतर के पीछे इस साजिश के पीछे इन आंदोलन जीवियों के पीछे खड़े हुए है ये निश्चित रूफ से एक बहुत बड़ी साजिश थी एक बहुत बड़ा सियासी गेम भी था कि दिल्ली को फिर से बंदग बनाई है छे महिने का राशन पानी लेकर के ये लोग चल रहे थे कितने महेंगे महेंगे ट्रेक्टर्स लंबी लंबी ट्रॉली ट्रॉली भी टेंट नुमा बना करके अब उनमें खाद रसद से लेकर के बिस्तर टेंट और हो सकता है छुपे हुए हत्यार भी हो कि जरूरत पड़े तो मैदान मे कूद पड़ो और फिर जो होएगा उसके लिए मौदी सरकार को जिम्मेदार ठहराओ कि ये तो किसान भी रोधी हैं ये तो किसान का किसानों का दमन करते हैं और उसके बाद सियासी रोटियां सेको और ये सारे हताश निराश परेशान हाल लोग हैं जो तमाम तरहे की राजनीतिक और आपराधिक मुसीबतों में घिर गए हैं बहुत बुरी तरीके से घिर गए हैं अब येन केन परकारेंड सामदाम दंड भेद जो भी रास्ते हो सकते हैं वो सब अपना करके उससे बाहर निकलने के लिए हाथ पैर मारने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन क्या इस तरह के जो गेम प्लैन है इनके इस तरह की जो साजिशें हैं जो जाल बुन रहे हैं ये ये उस जाल में उस गेम में क्या खुद ही नहीं फस गए हैं इस बार? याद करिए जब वो तेरे महिन्य का यहां दिल्ली में अंदोलन चला था और जिसमें बहुत सारी वार्दाते हुई थी और जिस तरीके से दिल्ली वालों की नाक में दम कर दिया गया था और दिल्ली के आसपास का जो पूरा इलाका है जहां जहां इंडिस्ट्रीज हैं वहां के जो एंप्लोई थे एंप्लोयर थे जो वियापारी थे उद्यमी थे उनका कारोबार चोपट करके रख दिया गया था और केवल देश के भीतर नहीं पूरी दुनिया में एक गलत संदेश उसके जरिए भेजा गया था याद करिए कोई ग्रेटा थनबर्ग कोई मिया खलीपा कोई कनाड़ा का पगलेट परधान मंत्री किस-किस तरह के बयान दे रहे थे और किस-किस तरह की नसीहते हमें दे रहे थे भारत को दे रहे थे किसाब आप किसानों को जो है एंड्रेस नहीं कर रहे हैं किसानों की समस्याओं का हल नहीं कर रहे हैं आपको ज़्यादा संवेधन शील होना चाहिए पश्चिम के कई बेशर्म और पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुके मीडिया हाउस इस जिनमें बीबीसी लंदन से लेक अगर के वाशिंग्टन पॉस्ट नियू यॉर्क टाइम्स और तमाम जितने भी यह जहां पर यह वामपंथी बैठे हुए हैं वो प्रोपेगेंड़े पर उतर आये थे भारत के खिलाब और उन्होंने भारत की चवी को पूरी दुनिया में खराब करने की कोशिश की थी लेकिन सवाल तो यह है ना कि अगर अपने घर के भीतर ही विभीशन बैठे हुए हों जो बात बेबात सडकों पर उतर जाते हों जिनको ना लोगों की परेशानी से कोई मतलब है ना देश की बदनामी से कोई मतलब है ना इन चीजों से कोई मतलब है कि पिछले दस साल में इस सरकार ने किसानों की भलाई के लिए किया क्या है इनको सिर्फ और सिर्फ जो इनके गेम हैं जो इनके टारगेट हैं अब देश के भीतर भी अब उनके पहरवे तयार हो गए है आप देखी रहे हैं सोशल मीडिया पर कितनी बेशर्मी के साथ कितने दुस्साहस के साथ अलग देश बनाने की खालिस्तान बनाने की बात की जा रही है और खालिस्तान बनने के बाद उसका जो विले है वो पकिस्तान के साथ करने की बात की जा रही है ऐसे लोगों को जो सबक सिखाया जाना चाहिए जो सिख्षा दी जानी चाहिए हम तो अपेक्षा ही करेंगे के देर सबेर प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जब वो तीसरी बार चुन लिए जाएंगे तो ऐसे लोगों का इलाज जरूर करेंगे और उन्हों ने पिछले दिनों कहा भी है परलेमेंट के बहर भी कहा है कि बहुत बड़े फैंसले जो है तीसरे कारेकाल में होने वाले हैं तो मेरे जैसे जो विचारक हैं जो विसलेशक हैं जो राश्टवादी पत्रकार हैं उनका तो एक निवेदन यही रहेगा प्रधानमंत्री नारेंद्र मोदी से कि जिस तरीके से आप पिछली बार 13 महिने तक इन लोगों से हिचकते रहे डरते रहे पूरा किसान वर्ग नाराज ना हो जाए ये डर और खोफ छोड़िए ये पूरा देश ऐसे अराजक तत्वों के खिलाब मन से आपके साथ और मजबूती से आपके साथ खड़ा हुआ है बहुत सक्त एक्षन लेने की जरूरत है और इस बार उन्होंने ये करके दिखाया है मैंने इसलिए इस बार ये प्रोग्राम इस विशे पर बनाने की एक चेस्टा की है कि जो मीडिया में बैठे हुए लोग एंकर्स भी कल के सारे फुटेज निकाल करके देख लीजिए एक एबीपी पर एंकर बैठी हुई थी और वो कह रही थी कि बस कुछ समय की बात है अब ये किसान जो है ये बैरिकेट उखाड फैकेंगे और दिल्ली के लिए निकल जाएंगे ये हर एक की जवाब देही और जिम्मेदारी जब तक इस देश में तेह नहीं होगी तब तक चीजें रास्ते पर नहीं आएंगी तब तक देश में शान्ती की अस्थापना नहीं होगी तो सबसे पहली बात जो मेडिया हाउस के दोरा पुछी जारी है है एडलाइन है क्या ये दिली तक पहुच पाएंगे तो भाईा दिली तक ये इस बार नहीं पहुच पाएंगे इस बार तो दिली में भी buy 1444 लगादी गई है 12 मारश तक किसी भी तरीके से लोगों के इकठे होने या परदर्सम करने पर भी पाबंदी लगा दी गई है दिल्ली के चारों तरफ सारे राज्यों की सीमाई सील कर दी गई है और मैं आपको डिटेल जानकरी दूँ कि कहां कहां इस वार जो है आवा गमन पूरी तरीके से चोक कर दिया गया है सील कर दिया गया है बंद कर दिया गया है शम्भू बोर्डर जहां आप कल सुबह से देख रहे हैं ये लोग किस तरह से उत्पात मचा रहे थे पत्राओ कर रहे थे इन्होंने एक ट्रेक्टर लाकर के वेरिकेट का पहला जो हिस्सा था वो तोड़ दिया इसके अलावा ये जेसी भी लेकर के आए अमरसर से कहीं अगर आवरोधक मिलें तो जेसी भी के जरीए उसको उखाड करके उठा करके दूसरे तरह पहेंग दो और दिल्ली के लिए आगे बढ़ जाओ तो शम्मू बोर्डर पर क्या इस्तितिया परिस्तितिया हैं यह आप समझ लीजिए जो ड्रॉन के जरीए आसू गैस के गोले इनके ऊपर छोड़े जा रहे थे अब पंजाब सरकार ने अंबाला के डी सी को यह मैसेज भेजा है चिठी भेजी है किसाब आप हमारे क्षेत्र में ड्रॉन भेज करके कर रवाई कर रहे हैं हरियाना के ग्रह मंत्री अनिल विज ने उनको जवाब दे दिया है पहली बात तो यह है कि पंजाब कोई पाकिस्तान नहीं है और दूसरा देश नहीं है दूसरी बात यह है कि पंजाब सीमा में सरहद में खड़े हो करके अगर अराजक तत्व पुलिस फोर्स पर अर्द सैनिक भलों पर पत्राव करेंगे तो वो तमाशा नहीं देखेंगे पुल के इस पार खड़े हो करके वो कार्रवाई करेंगे और अगर यही रवया पंजाब सरकार का रहा जो वो दिखा रही है राजपुरा से पूरे बैरिकेटिंग हटा करके पंजाब पुलिस ने इनको रास्ता दिया है कि आप लोग आगे जाईए दिल्ली पहुंचिए जिस तरह के बयान महा के मुख्यमंत्री भगवंद मान के ला रहे हैं 21 तरह का रवया आरविंद केजरिवाल का और जिस तरीके से यह जो इनका नया पहर्वा है जो इस आंदोलन को को लीड कर रहा है सरवान सिंभ पंदेर कि उसने जिस तरीके से भारतिय जंता पारटी नित्रत्य टुकी भी आलोचना की है कॉंग्रेस को भी लपेटा है के साभ हम तो कॉंग्रेस के भी खिलाब है लेकिन अर्विंद केजरिवाल के बारे में भगवन्दमान सरकार के बारे में एक शब्द नहीं बोला है उससे यह साफ हो गया है कि इस पूरे गेम प्लेन के पीछे कोई और नहीं है अर्विंद केजरीवाल और पंजाब सरकार है और यही इनको एक सेफ वे दे रहे हैं आगे जाने के लिए और दिल्ली को फिर से जो है बंदग बना करके यहां आतंक फैलाने के लिए लेकिन इस बार जिस तरीके से हरियाना में करीब करीब साथ कंपनियां अर्द सैनिक वलों की भेजी गई चालीस कंपनियों से ज्यादा पुलिस फोर्स महां लगाई गई है और केवल शंबू बोर्डर की बात नहीं है जो क्यूकर बोर्डर है जो चीका बोर्डर है जो दाता सिंग वाला बोर्डर है जो खनोरी वाला बोर्डर है जो डवाली से लगा हुआ है काला वाली से लगा गए हैं और हर जगह जो है आवाजाही बंद की गई है इसका मतलब यह और जिस तरीके से इस बार पिछली बार जो सबसे ज्यादा हंगामा किया था इन्हों ने एक सिंगू बोर्डर पर एक टीगरी बोर्डर पर इन दोनों जगहों पर इस बार पुखता इंतिजाम किये गए हैं केवल कटीले तार और दूसरे इंतिजाम नहीं किये गए हैं जगे जगे जो सर्विस रोड होती है उसको भी दस दस फुट गहराई तक खोड दिया गया है कि कोई भी ट्रेक्टर ले करके इस बार दिली में घुस ना जाए और ये ट्रेक्टर को क्यों प्र्तिवंद किया गया है प्रतिवंदित किया गया है आपको याद होगा इनोंने तमाशा किया था जब रोग के बावजूद इन्होंने ग्रंतंत्र दिवस के दिन जो हिमाकत की थी उसको दिल्ली कभी भूल नहीं सकती है और देश भी कभी भूल नहीं सकता है इन्हों कहा कि ग्रंतंत्र दिवस में हम भी ट्रैक्टर्स की परेड निकालेंगे हमें परेड निकालने की इजाज़त दो दिल्ली पुलिस ने यह सोच करके और होम मिनिस्ट्रि ने भी यह सोच करके के वही एक वहकलपिक रूटीन इनको दद दिल्ली से बार बार का और यह वहां से अपना परेड निकाल लेंगे गणतंद्र दिवस का मुखा है ऐसा क्या करेंगे ये के जिस पर जो है हम शक करें लेकिन क्या किया इन्हों नहीं मुकर्बा चोक से बैरी केट तोड़ करके इन्होंने लाल किले पर जाकर के चड़ाई की थी और लाल किले पर ऐक dharmick घंडा फेरा करके आपत्ती जनक नारे वाजी की थी और इतना ही नहीं वहाँ पर जो पुलिस कर्मी अर्दसैनिक बल तैनात थे उन को पीट-पीट करके गहरे नाले में धकेल दिया था ये पुलिस के जवान हों अर्दसैनिक बलों के जवान हों हमा जिस तरह का आतंग के इन्हों ने पिछली बार मचाया और तेरह महिने तक दिल्ली को बंदग मना करके रखा इनके इरादे इस बार भी वैसे ही थे वरना क्या वज़े है परदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने तीनों वो क्रिशी कानून तो वापस लेने का हैलान कर दिया था जिन पर खास तोर से इन लोगों को परिशानी थी केवल पंजाब के इन तथाकतित किसानों को परिशानी थी और हर्याना के भी कुछ संगठन जो है इनके जहां से में आ गए थे और उस समय तो यह प थोड़ा सोच समझगर के फैसले ले रहे हैं हालाकि जानकारी मिली है कि वह चड़ूनी ने जो है कोई कल मीटिंग बुलाई है किसानों को बड़ा अत्याचार हो रहा है उन्हें पर आसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं तो हम लोग इस पर विचार करेंगे उदर राक सरकार ने तीन मंत्री बैटे थे अभी दो दिन पहले भी जिस दिन ये इनकी कॉल थी 13 फरवरी की उससे एक दिन पहले 12 फरवरी को भी चंडिगड में 5.5 घंटे तक मिटिंग चली है और इनको समझाया गया है कि जो मांगे आप लेकर के आए हैं ये मानी नहीं जा सकती है और इन में से कुछ पर विचार किया जा सकता है लेकिन ये सारी मांगे ऐसी है कि देश के सारे राज्जियों से प्रामर्श करना पड़ेगा इसके लिए ठाइम चाहिए ऐसे थोड़ा होता है कि आप एक बंदूक लेले कान पर रख दे कनपटी पर रख दे किसाब हमारी सा माशा इस बार यह करना चाहते थे और फिर से दिल्ली में इनको बैठा करके यहां पर ब्लैक मेलिंग की कोशिश करने की कोशिश कर रहे थे और कौन नहीं जानता है अरविंद केजरिवाल को दिल्ली की राउज एवन्यू कोट ने 16 फरवरी को तलब किया हुआ है और इनको अब एक्यूज बता दिया है अब तक यह पूछ रहे थे ना कि एडी जो पांच समन भेज रही है वो गैर कानूनी है जी पहली बात तो यह है कि रोज एवन्यू को बाके गैर कानूनी बिल्कुल नहीं है वो सारे के सारे संबंध्यों है वो वैलिड है कानून के तहत है पूरी तरह वैद्ध है और आपने इनकी अवहिलना करके कानून का उलंगन किया है और केवल इसी मामले में इनको एक साल की सजा हो सकती है तो यह किसी भी तरीके से एडी का सामना करने और पूश्ताश के लिए उपलब्द होने से बचने की कोशिश करते आ रहे हैं क्योंकि इनको पता है कि शराब गोटाले में इनके तीन करीबी मनीश सिसोधिया संजय सिंग वीजे नाया वो गिरफतार हो चुके हैं उनको जमा प्रणत नहीं मिलेगी और उसके बाद इनकी पारिटी का भी क्या होगा इनकी दिल्ली सरकार का भी क्या होगा यह भी अच्छे तरीके से जानते हैं और यही सब वजह है कि यह पेश नहीं हो रहे थे लेकिन अब तो पेश होना पड़ेगा अब तो कोट यह कहेगा जब यह पेश होंगे और अगर इस बार भी इनोंने बहाने बाजी की कोट के संबन को भी चैलेंज किया इनोंने तो बहुत भारी पड़ेगा इन पर लेकिन यह जो टेक्टिस अपनाई जा रही है और जिस तरह की बयान बाजी हुई है कुछ तथाकतित किसानों के द्वारा जो इस्तवाल कर रहे हैं कौन कॉंग्रेस के नेता असदुदी नौवेसी अखलेश यदव यह सारे लोग यह बेहत खतरनाक है यह ऐसे तत्वों को किसान बताने की कोशिश कर रहे हैं जो च्छे महिने के राशब के साथ बेहत महंगी गाडियों में साट साट लाक की गाडियो में पंजाब से रवाना हुए से दिल्ली चलने के लिए और इनको यह यकीन था कि हम दिल्ली पहुंच जाएंगे इस बार फिर हम दिल्ली की गरदन पर घुठना टेक करके बैठ जाएंगे लेकिन इस बार इस बार मौधी सरकार ने वह किया है जिसकी अपेक्षा देश उन के मजबूत नित्रत्व से करता है और ये जब ये तेरे महिने के लिए बैठे थे उस समय भी लोगों ने सवाल खड़े किये थे कि प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी को ऐसे आंदोलन जीवियों के साथ जिस तरह का सुलूग करना चाहिए वैसा सुलूग वो नहीं कर रहे है सो इस बार इनको इनकी हैसियत बताई गई है इनकी जगह दिखाई गई है 24 गंटे से ज्यादा हो गए 36 गंटे से ज्यादा हो गए शंबू बोर्डर से आगे बढ़ नहीं पाए हैं और जितने बोर्डर मैंने बता है अभी गिनाए हैं हर्याना और पंजाब के लगते उनको बता दिया गया है कि क्या करना है और ये लोग अगर पैदल चल करके बसों से ट्रेन से दूसरे माध्यमों से कार से दिली पहुँच भी जाते हैं तो ट्रेक्टर तो बिलकुल नहीं उसने दिये जाएंगे ये भी पहुँचेंगे तो गिरफतार होंगे इस बार क्यो माशा करने की तैयारी कर रहे थे दिली में इसलिए बहुत मजबूती के साथ इस बाप प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की सरकार ने इनका जो गेम प्लेन था उसको पूरी तरीके से विफल करने का फैंसला किया है और अब तो जो गेम प्लेन पलटने की बात मैं कर रहा कि हताश निरास परेशान और सुपारी लेकर के दिली की तरफ भागने वाले ये किसान तथाकतित किसान निता कह रहे हैं कि कल से हम पंजाब में ट्रेंस रोक देंगे यानि अब भगवंतमान सरकार जो इनको सुरक्षित रास्ता दे रही थी दिल्ली पहुंचने का अब उसके सिर पर पड़ेगी आकर के अगर पंजाब के ही लोगों को यात्रियों को परेशानी होगी तो जवाब देहे कौन होगा प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी नहीं होगे या हरियाना की सरकार नहीं होगी या ग्रह मंतरी अमित्षा नहीं होगे जवाब देहे अब भगवन्तमान सरकार होगी और अर्विंद केजरीवाल होगे और जो खालिस्तान का राग अलापते हैं इस तरह के मौके पर अपना एजेंडा आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं उनकी जवाब देही और जिम्मेदारी तैह होगी अभी के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको यह चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें कमेंट करें वीडियो को शेयर भी करें अभी तक अगर आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लग को तक अगर अगर नहीं में सब्सक्राइब कर रह मैं लगी सब्सक्षकरोज है।